विपक्ष के निशाने पर BJP है। बयानबाजी में बीजेपी नेता रविशंकर भी कूद पड़े। आजतक से खास बातचीत में रविशंकर ने राहुल से लेकर चीन तक पर हमलों की बौछार कर दी।
भुट्टो लगातार भारत के खिलाफ बयान दे रहे हैं, प्रधानमंत्री के खिलाफ विवादास्पद टिप्पणी कर रहे हैं। हमारे साथ पटना के सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar Prasad जी हैं। रविशंकर जी, Pakistan के हौसले क्यों बुलंद हो रहे हैं, क्या कारण?
देखिए, पहली बात यह है कि जो बिलावल भुट्टो ने टिप्पणी की जुल्फिकार अली भुट्टो के नाती साहब प्रधानमंत्री के खिलाफ, ये बहुत ही शर्मनाक और भर्त्सना योग्य है। और उन्होंने किस दिन की? जिस दिन 1971 में भारत की सेनाओं ने नब्बे हजार पाकिस्तानी सैनिकों को सरेंडर कराया था, याद है ना आपको, और बांग्लादेश बना था। तो क्या बताया जाए। देखिए, Pakistan घबराया है, Pakistan थर्राया है, कौन सरकार कब चलेगी कब गिरेगी पता नहीं है। और जहां तक भारत का सवाल है, भारत के जंबाज सैनिकों ने बालाकोट कर दिखाया ना, कुछ हुआ क्या? घुस के उरी में भारत के जवानों ने कार्रवाई की ना, कुछ हुआ क्या? तो भारत बोलता नहीं है, भारत करता है। जिनको बोलना उनको बोलने दीजिए, और ये कौन कब कैसे करेगा ये भारत की सेना और स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी तय करती है।
लेकिन Congress के नेता जो कि भारत जोड़ो यात्रा कर रहे हैं, वो लगातार चीन के, के तरफ से जो तवांग में जो जिस तरह की कार्रवाई हुई उसको लेकर सवाल उठाते, सेना के की कार्रवाई पर सवाल उठाते रहे, उस पर क्या कहेंगे आप?
अच्छा सुजीत जी, आप तो बड़े अनुभवी पत्रकार हैं। Rahul Gandhi देश की कूटनीति को कितना समझ, डिप्लोमेसी को मालूम है? ये वही Rahul Gandhi है ना जिन्होंने बालाकोट में सैनिकों का सबूत मांगा था, उरी में सैनिक कार्रवाई का सबूत मांगा था। देश भारत की सेना पर विश्वास करता है, सबूत नहीं मांगता है। अरे देश के लिए जीते तो हम लोग सब लोग हैं, देश के लिए मरते कौन हैं? सैनिक मरते हैं ना, सेना के, पुलिस के, सीआरपीएफ के, बीएसएफ के। ये क्या बात कर रहे हैं? और जहां तक सवाल है अपने पिताजी के फाउंडेशन में पैसा लेने वाले चीन से करोड़ों, अब मैं Rahul Gandhi को कितना स्मरण दिलाऊं कि बासठ में आपके श्रद्धेय परनाना जी जो भारत के प्रधान नेहरू जी थे, तो चीन से भारत की कैसी हार हुई थी, याद है ना आपको? शर्मनाक हार हुई थी कि नहीं हुई थी? वो भूल गए क्या? आज नरेंद्र मोदी की अगुवाई में भारत एक साहसिक देश के रूप में खड़ा है।